जय हिंद defence aspirants, this is Divyanshu Pandey and welcome back again in this session. भारतीय वायुसेना Pakistan एयरबेस के करीब अब अपने Nal Air Base में light combat aircraft LCA Tejas को डिप्लॉय करने जा रही है और इस प्रकार से उसका पहला squadron Pakistan के सीमा के करीब आपका रखा जाएगा। तो पूरी न्यूज क्या है उसको हम आज के सेशन में जानेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारतीय वायुसेना का सबसे पहला और सबसे खतरनाक indigenous लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जिसका नाम तेजस है, अब भारतीय वायुसेना उसकी पहली squadron को Pakistan के एयरबेस के नजदीक यानी कि Rajasthan के Bikaner डिस्ट्रिक्ट में एक Nal Air Base है, वहां पर उसका पहला squadron रेस करने जा रही है। एक squadron में 18 विमान होते हैं, तो इस 18 विमान की श्रृंखला के साथ भारत पूरी तरीके से तैयार रहेगा कि किसी भी प्रकार के मिस एडवेंचर का जवाब किसी भी परिस्थिति में दिया जा सके और भारतीय वायुसेना ने इसकी जानकारी भी दे दी है। अगर हम बात करते हैं अपने LCA fighter aircraft की, तो LCA के अभी टोटल 2 वर्जन्स भारतीय वायुसेना में हैं, LCA Mark 1 and LCA Mark 1A, जो कि लेटेस्ट इंडिजीनियस एवियोनिक्स और रडार से इक्विप्ड हैं। साथ ही साथ HAL जो कि भारत की और दुनिया की सबसे पुरानी और सबसे बड़ी एक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है डिफेंस से रिलेटेड, मेनली ये जो है एविएशन से रिलेटेड कार्य किया करती हैं। तो इन्होंने कहा है कि हम फेब मार्च तक जो है भारतीय वायुसेना को उनका पहला LCA Mark 1A aircraft आपका दे देंगे। तो अभी तो अभी तक जितने भी एयरक्राफ्ट थे वो सिंगल सीटर थे, अब डबल सीटर ट्विन सीटर विमान बन भी रहे हैं। अभी आपने हाल ही में देखा होगा कि मोदी जी बेंगलोर गए थे, जहां पर उन्होंने LCA Tejas के ट्रेनर वेरिएंट से शॉर्टी ली हुई थी। तो इस प्रकार का सबसे बेहतरीन एयरक्राफ्ट जो कि पाकिस्तानी सीमा के काफी नजदीक रहेगा, वो भारत को किसी भी प्रकार के वायु सीमा की सुरक्षा चुनौतियों से निपटने के लिए मददगार साबित रहेगा। वहीं पर भारतीय वायुसेना ने इससे पहले HAL को टोटल 83 LCA Tejas fighter aircraft की आ, एक रिक्वेस्ट भेजी थी कि हमको इतना चाहिए, उसको भी बनाया जा रहा है। इसके अलावा भी हाल ही में इसी साल 97 LCA एयरक्राफ्ट की मंजूरी ministry of defence ने दे दी है, जिसको अब HAL के द्वारा बनाया जाएगा। तो लगभग 180 आपके विमान हो जाएंगे। इससे पहले 40 LCA Mark 1 के जो एयरक्राफ्ट हैं भारतीय वायुसेना में शामिल हैं, उसी की पहली जो आपकी squadron रहेगी उसको भेज दिया जाएगा Nal Air Base की तरफ। और जैसे जैसे इनके पास विमान आते जाएंगे उस प्रकार से स्क्वाड्रन्स को आपका रीच किया जाएगा। और चाहे Pakistan से सटी सीमा हो या फिर हमारे चाइना से सटी सीमा हो, वहां पर भारतीय वायुसेना पूरी तरीके से तैनात रहेगी। तो 40 पहले का, 180 जो नया मिलेगा, तो टोटल 220 एयरक्राफ्ट हो जाएंगे। और जो हमारे पुराने एयरक्राफ्ट हैं उनको ये रिप्लेस करेंगे। तो 2025 तक जो है, जो एच एल की कैपेसिटी रहेगी वो 24 एयरक्राफ्ट पर ईयर बनाने की हो जाएगी। अब अभी ये लगभग 16 एयरक्राफ्ट पर ईयर मैन्युफैक्चर कर पा रहे हैं। हमें चाहिए कि हम अपनी कैपेसिटी को, कैपेबिलिटी को और भी इन्हेंस करते जाएं। तो इसलिए रिप्लेसमेंट होगी मिग सीरीज के विमानों की। इसी साल मिग का पहला squadron को हमने रिटायर कर दिया है। बाकी के दो और अभी वेरिएंट्स, दो और हमारे squadrons बचे हुए हैं, जिसको जल्द से जल्द आपका इस इन्वेंट्री को हटाया जाएगा और उसकी जगह तेजस के विमानों को लाया जाएगा। जैसे 2025 में दो हमारे जो squadron मिग 21 के हैं उसको रिटायर करेंगे, तो उसी समय हमारे LCA Tejas मार्क 1 के एयरक्राफ्ट भी आ जाएंगे जो कि उनकी जगह ले लेंगे। और इस प्रकार से मिग 21, मिग 23, मिग 27 जितने भी वेरिएंट्स हैं उनको रिप्लेस पूरी तरीके से कर दिया जाएगा। सिर्फ मिग 21 नहीं बल्कि जैगुआर और मिराज 2000 ये भी काफ़ी ओल्ड एयरक्राफ्ट हो चुके हैं। लगभग 30-40 सालों से हमारी भारतीय वायुसेना इनका इस्तेमाल कर रही है। इनको भी जल्द से जल्द आपका रिप्लेस किया जाएगा। अगर आप इस मैप पे देखोगे तो डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस हैं भारतीय वायुसेना की, जैसे कि लेह में Srinagar squadron, Halwara squadron, Pathankot airbase, Bareilly, Ambala, Bathinda, Bikaner, Bikaner में ही आपका Nal Air Base है, वहां पर इसको लोकेट किया गया है। उत्तरलाई, जामनगर, जोधपुर, ग्वालियर, यहां से हम Pakistan और चाइना दोनों को मुंह तोड़ जवाब दे पाएंगे। और भारतीय वायुसेना के तो पूरे सर्वेलेंस रडार्स भी यहाँ पर हैं। अभी भारतीय वायुसेना ने अभी अपने रेजिमेंट में टोटल 3 यूनिट्स के सुदर्शन इंक्लूड किए हैं। सुदर्शन आपको नाम याद होगा, मैंने आपको बताया था, एस फोर हंड्रेड को ही सुदर्शन नाम दिया गया है। तो इस प्रकार से नाल एयरबेस में पहली LCA की squadron रेस की जा रही है, जो कि भारतीय वायुसेना को और भी शक्तिशाली बनाएगी। आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट अपने SSB Interview और रिटन कोर्सेज की प्रिपरेशन SSBCrackExams के interview online master online course में जुड़कर जरूर करें, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने दे रखी है। वॉर टेन कोड का जरूर यूज करिएगा। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।